अध्याय सात, एक नई सुबह। छाया बुनकर के खिलाफ उनकी लड़ाई के बाद हेवनवुड एक नई शुरुआत की ढलान पर खड़ा था। शहर की सड़कें, जो कभी अंधेरे से छाई हुई थी, अब नए जीवन शक्ति और आशा के साथ प्रस्फुटित हो रही है। उनके परीक्षणों के माध्यम से बनाई गई एकता ने समुदाय के बंधनों को मजबूत किया था, जिससे लचीलापन की भावना पैदा हुई जो उन्हें आगे ले जाएगी। जैसे ही सूरज ने हेवनवुड को गर्मजोशी से गले लगाया, अमेलिया और शहर के लोग केंद्रीय चौक पर जमा हो गए। उनके हाल के संघर्षों के निशान अभी भी ताज़ा थे, लेकिन उनके दिलों में एक नया दृढ़ संकल्प जल रहा था, यह पुनर्निर्माण करने, ठीक करने और उस भविष्य को गले लगाने का समय था जिसे बचाने के लिए उन्होंने इतनी मेहनत की थी। अमेलिया ने दृढ़ संकल्प के साथ भीड़ को संबोधित किया। उनकी आवाज में कृतज्ञता और प्रत्याशा का मिश्रण था। हमारी एकता और लचीलेपन ने साबित कर दिया है कि हेवनवुड अपने अतीत से नहीं, बल्कि अपने लोगों की ताकत से परिभाषित होता है। आज हम एक नया अध्याय शुरू करते हैं, उपचार, विकास और एक उज्जवल भविष्य की खोज का एक अध्याय। शहर के लोग तालियों की गड़गड़ाहट में झूम उठे। उनकी जयकार चौक में गूंज रही थी। उन्होंने शापों और छायादार संस्थाओं के तूफानों का सामना किया था और अब वे अपने जीवन और अपने प्रिय शहर के पुनर्निर्माण के लिए तैयार थे। बाद के महीनों में हेवनवुड में एक उल्लेखनीय परिवर्तन हुआ। समुदाय ने अपनी लड़ाई से हुए भौतिक नुकसान की मरम्मत के लिए अथक प्रयास किया, लेकिन उनके प्रयास केवल निर्माण से परे चले गए। उन्होंने अपनापन और समर्थन की भावना को बढ़ावा देने, अंधेरे से प्रभावित लोगों तक पहुंचने और जरूरतमंद लोगों की मदद करने पर ध्यान केंद्रित किया। अमेलिया, आशा और लचीलापन की किरण के रूप में शहर की अर्थव्यवस्था और सांस्कृतिक विरासत को पुनर्जीवित करने की पहल का नेतृत्व किया। उन्होंने हेवनवुड की सड़कों पर रंग और जीवंतता वापस लाने के लिए स्थानीय कलाकारों के साथ सहयोग किया, त्योहारों और कार्यक्रमों का आयोजन किया जो शहर के समृद्ध इतिहास और इसके लोगों की ताकत का जश्न मनाते थे। नए व्यवसाय उभरे, उद्यमशीलता की भावना से ओतप्रोत हुए जिन्हें फिर से जगाया गया था। शहर का बाजार चौक गतिविधि से भरा हुआ था क्योंकि स्थानीय लोग और आगंतुक समान रूप से हेवनवुड के कारीगरों और शिल्पकारों के आनंद में शामिल थे। शहर के लोगों में गर्व की भावना बढ़ गई क्योंकि उन्होंने अपने समुदाय के पुनरुत्थान को देखा।
प्रत्येक कदम उनके सामूहिक दृढ़ संकल्प का एक वसीयतनामा था। लेकिन पुनरुद्धार के बीच हेवनवुड अपने अतीत से सीखे गए सबक को कभी नहीं भूले। वे नियमित रूप से सभाएं करते थे जहां कहानियां साझा की जाती थी, जिससे उनके इतिहास के घावों को स्वीकार किया जा सकता था और ठीक किया जा सकता था। शहर का ऐतिहासिक समाज यादों का भंडार बन गया, एकता में उन्हें मिली ताकत और उस लचीलेपन की याद दिलाता है जिसने उन्हें सबसे काले समय में निर्देशित किया था। जैसे जैसे मौसम बदलते गए और नया साल शुरू होता गया, हेवनवुड फलता फूलता गया, शहर की सड़कें हंसी। संगीत और एक समुदाय के पुनर्जन्म की हलचल ऊर्जा से समृद्ध थी। परिवार नदी के किनारे घूमते थे, बच्चे उद्यानों में खेलते थे और पड़ोसियों ने गर्मजोशी और दया के साथ एक दूसरे का स्वागत किया। अमेलिया ने गर्व के साथ परिवर्तन को देखा। हेवनवुड को परेशान करने वाली भयावहता की जगह मुक्ति और नवीकरण की कहानी ने ले ली थी। शहर के एक समय के आदि पाठक अपनी कहानी में सक्रिय भागीदार बन गए थे। प्रत्येक अध्याय लचीलापन, करुणा और बेहतर भविष्य के निर्माण के लिए एक अटूट प्रतिबद्धता के साथ लिखा गया था। जैसे ही वह हेवनवुड के केंद्रीय चौक से गुजरी, अमेलिया मुस्कुराने से खुद को रोक नहीं सकी। वह जिस कहानी को बताने के लिए निकली थी, एक डरावनी कहानी जो जीत में बदल गई, वह एकता की शक्ति और मानव भावना का एक जीवित वसीयतनामा बन गई थी। और इसलिए हेवनवुड की कहानी सामने आती रही, एक ऐसे शहर की कहानी जिसने अपने अतीत से परिभाषित होने से इनकार कर दिया। एक ऐसे समुदाय की कहानी जिसने प्रकाश को अपनाया और छाया को हटा दिया। यह एक ऐसी कहानी थी जिसे आने वाली पीढ़ियों के लिए संजोया और फिर से बताया जाएगा।